कॉन्फिडेंस होना चाहिए मतलब कोबरे के लेवल का। टंक है हमारा लाश मिला शमशान में। जोगे का जुगाड़ कभी फेल होता है का?
अ, जुगाड़ तो हर रोज़ कर, करने पड़ते हैं you know.
क्या है कि आपकी बेटी हमारे कब्जे में है।
अपकमिंग प्रोजेक्ट है मेरे इसके बाद टिकू वेड शेरू फिल्म हो रही है रिलीज़ जो कंगना ने प्रोड्यूस की है।
अभी हमारे साथ मौजूद हैं nawazuddin siddiqui जी, जो आपकी अ, अपनी अपकमिंग मूवी के लिए अ, जयपुर आए हैं। सर पहले तो अ, अपनी जो मूवी है इसके बारे में थोड़ा ब्रीफली बताएंगे।
जैसे मूवी तो बिल्कुल फन फन फिल्म है, कॉमेडी है और क्लीन फिल्म है। फैमिली के साथ, बच्चों के साथ आप बैठ के देख सकते हैं। ऐसी फिल्म है, ऐसा कोई सीन नहीं जिसमें आपको थोड़ा सा एम्बेरसिंग होना पड़ेगा।
अच्छा, जुगाड़ की अगर बात करें, मूवी का नाम है, जोगी प्रताप सिंह आपका नाम है, तो जुगाड़ आपने कितने किए हैं असल ज़िंदगी में?
अ, जुगाड़ तो हर रोज़ कर, करने पड़ते हैं you know. अभी भी मैं खाना खा रहा था तो क्या नमक था ना उसमें, जो नमक डालते हैं ऐसे, तो फंस गया था स्टैंड में वो, तो उन्हें पूरा स्टैंड उठा के नमक डाल।
ओके। ठीक है सर, आपके बारे में स- अ, आपके बारे में सुना गया है कि अ, आपको बहुत मीठा खाने के आप शौकीन हैं, तो जयपुर में आप आए हैं तो यहाँ का कुछ ट्राई किया और ऐसा कि आप नेक्स्ट टाइम भी कभी जयपुर आए तो खाना चाहें?
मैं तो यहाँ मूंग की दाल का हलवा मिलता है, वो वो भी खाता हूँ। बेसन के लड्डू यहाँ पे बहुत अच्छे होते हैं। किसी भी आप दुकान पे चले जाइए, मिल जाएंगे आपको। घेवर बहुत पसंद है।
जयपुर के?
हाँ।
ओके, मुझे भी बहुत पसंद है।
हाँ, तो वो खा वो खाता हूँ मैं।
अच्छा, आप बात करें अपना आपके अपकमिंग प्रोजेक्ट की, तो वो क्या-क्या है आपके?
अपकमिंग प्रोजेक्ट है मेरे इसके बाद टिकू वेड शेरू फिल्म हो रही है रिलीज़ जो कंगना ने प्रोड्यूस की है। उसके बाद हड्डी एक फिल्म की है जिसमें मैंने ट्रांसजेंडर का रोल किया है। उसके बाद नुपुर शैनन के साथ एक फिल्म की है मैंने, नूरानी चेहरा। उसके बाद एक अद्भुत है। तो चार फिल्में रिलीज़ हो रही हैं।
ओके, आपकी इतनी सारी मूवीज़ जा आई हैं तो अ, आपकी कोई ऐसी फेवरेट मूवी जो खुद को देखना बहुत पसंद हो कि हाँ यार ये मेरी फेवरेट है?
मेरी फेवरेट मूवी अक्सर जो है थिएटर में अ, लोगों को ज़्यादा पसंद नहीं आती। जैसे फोटोग्राफ थी मेरी फेवरेट मूवी थी, या मंटो मेरी फेवरेट मूवी थी, बट इतना ज़्यादा वो, लेकिन उस फिल्म को बाहर काफ़ी अवार्ड वॉर्ड मिले तो इस इस चीज़ को लेके सेटिस्फेक्शन मिल जाता है। लेकिन जब वो ओटीटी पे आए तो बहुत लोगों ने देखा उस फिल्म को।
तो चलिए हम दु- दुआ करते हैं कि आप ऐसे ही हमेशा सक्सेस की सीढ़ी पे चढ़ते रहे। तो guys must watch jogira sara ra ra, क्योंकि जोगी का जुगाड़ कभी फेल नहीं होता।
फेल नहीं होता है।
Thank you so much.